हम लोग श्रीमद् भागवतम के तीसरे स्कंद के पांचवें अध्याय के इकतालीसवें श्लोक को देख रहे हैं। और लिंक ये है कि पिछले श्लोक में कहा गया था कि भगवान आपके चरण कमलों का अगर कोई आश्रय नहीं लेता है तो वह व्यक्ति कहीं पर भी जाए उसको शर्म अर्थात सुख नहीं प्राप्त होता। कैसा सुख? जो उसके हृदय में ही विद्यमान सुख है। तो एक प्रश्न होगा कि भाई जिस भगवान को हम जाने ही नहीं उनकी शरण कैसी लेंगे? भाई शरण तो किसी उस वस्तु की ली जा सकती है जिसका ज्ञान हो, तो भगवान का ज्ञान कैसे होगा? भाई ये आप सही कह रहे हो कि भगवान की शरण लिए बिना, भगवान की भक्ति के बिना व्यक्ति को कहीं पे भी जाएगा, चाहे वो देवता भी क्यों ना हो, वह सुख नहीं प्राप्त करेगा। लेकिन हमें यह कैसे मालूम चलेगा या किसी को भी कैसे मालूम चलेगा कि भगवान हैं कौन, भगवान के बारे में ज्ञान प्राप्ति का उपाय क्या है? तो उस उपाय को यहाँ पे वह कहते हैं, बड़ी काव्यात्मक तरीके से कहते हैं। मैं पहले सार समझा दे रहा हूँ श्लोक का। कह रहे हैं भगवान के चरणों की प्राप्ति करने के, उनका ज्ञान प्राप्त करने के दो तरीके हैं। एक, वेद के पक्षी के पीछे पीछे चला जाए, वेद रूपी पक्षी के पीछे पीछे चला जाए। तो वेद रूपी पक्षी का क्या मतलब है? कहते हैं कि देखिए जैसे पक्षी अपने घोंसलों में रहते हैं, घोंसलों से ही बाहर निकलते हैं, इधर उधर जाते हैं और फिर लौट के अपने घोंसले में ही आते हैं। तो मान लो किसी को एक पेड़ का आश्रय चाहिए किसी जंगल में या कहीं जंगल में नहीं, कहीं स्थान पे, एकांत स्थान में, तो अब वह पक्षियों को देखेगा कि पक्षी वापस कहाँ लौट रहे हैं, तो उनके पीछे पीछे चलेगा तो उन्हें, उस व्यक्ति को वह वृक्ष मिल जाएगा जिस पे उस पक्ष, उन पक्षियों के घोंसले हैं। समझ आ गई बात? तो उसी प्रकार से वेद रूपी पक्षी भगवान श्री भगवान के, भगवान कृष्ण के मुख से प्रकट हुए हैं और वह उन्हीं में पर्यवसित होते हैं। सारे वेद, सारे वेद भगवान की तरफ ही लेके जाते हैं। जैसे पक्षी घोंसलों से बाहर निकलते हैं और वापस घोंसले में ही जाते हैं, उसी प्रकार से सारे वेद विभिन्न प्रकार के मार्गों को, कर्म, ज्ञान आदि को प्रवर्तन कर, करते हैं। इधर उधर की बातें मतलब बोलते हैं, इधर उधर मतलब बहुत सारी, बहुत जगह जाती हैं। If you can understand this meaning, वेदों का, वेदों के वचन बहुत विषयों में जा रहे हैं, बहुत सारी जगह जाते हैं, लेकिन उनका प्रयोजन है कि जीवात्मा को भगवान की प्राप्ति कराया जाए, भगवान की तरफ लाया जाए। जो, जो वेदों के वचनों का मनन करके भगवान के चरण कमलों का ध्यान करते हैं, वह लोग भगवान की प्राप्ति करते हैं। एक मार्ग है। दूसरा मार्ग है भगवान भगवान के ही चरणों से आई है गंगा जी। तो गंगा जी के जो आश्रय लेते हैं, वह भी भगवान के चरण कमलों की प्राप्ति कर लेते हैं। क्यों? अब भाई भगवान की प्राप्ति में जो पाप आदि हैं, दुरित हैं, दुरित का मतलब पाप हैं, जो भक्ति के प्रतिबंधक कर्म हैं, वह सब बंधन किए बैठे हैं तो उन सब का बंधन, उस बंधन का नाश गंगा जी का जल कर देता है। तो गंगा जी का आश्रय लेकर ये एक सीढ़ी, एक मार्ग है लोग भगवान के चरणों की प्राप्ति करते हैं, भगवान के चरणों को समझ पाते हैं। और दूसरा है वेद रूपी पक्षी के आश्रय को लेकर के, यानी कि वेद रूपी, वेद की जो ऋचाएं हैं, वेद के जो शिक्षाएं हैं, उसके मंत्र हैं, उसका आश्रय लेकर के व्यक्ति भगवान की प्राप्ति करता है। तो इस प्रकार से भगवान का ज्ञान होता है। ये श्लोक का आशय, बाकी डिटेल तो हम चर्चा करेंगे, तो मेरे पीछे बोलिए। मार्गन्ति यत्ते मुख पद्मनीडैः छन्दः सुपर्णैर्षयो विविक्ते।
मार्गन्ति यत्ते मुखपद्मनीडैश्छन्दः सुपर्णैर्ऋषयोः विविक्ते।
यस्याघमर्षोद सरिद्वरायाः पदं पदं तीर्थपदः प्रपन्नाः।
यस्याघमर्षोदसरिद्वरायः पदं पदं तीर्थपदः प्रपन्नाः।
यस्या सॉरी मार्गन्ति यत्ते मुखपद्मनीडैः छन्दः सुपर्णैर्षयो विविक्ते।
मार्गन्ति यत्ते मुखपद्मनीडैश्छन्दः सुपर्णैर्ऋषयोः विविक्ते।
यस्याघमर्षोदसरिद्वरायाः पदं पदं तीर्थपदः प्रपन्नाः।
यस्याघमर्षोदसरिद्वरायाः पदं पदं तीर्थपदः प्रपन्नाः।
मार्गन्ति यत्ते मुखपद्मनीडैः छन्दः सुपर्णैर्ऋषयो विविक्ते।
मार्गन्ति यत्ते मुखपद्मनीडैश्छन्दः सुपर्णैर्ऋषयो विविक्ते।
यस्याघमर्षोदसरिद्वरायाः पदं पदं तीर्थपदः प्रपन्नाः।
यस्याघमर्षोदसरिद्वरायाः पदं पदं तीर्थपदः प्रपन्नाः।
मार्गन्ति यत्ते मुखपद्मनीडैश्छन्दः सुपर्णैर्षयो विविक्ते।
मार्गन्ति यत्ते मुखपद्मनीडैश्छन्दः सुपर्णैर्ऋषयो विविक्ते।
यस यस्याघमर्षोदसरिद्वरायाः पदं पदं तीर्थपदः प्रपन्नाः।
यस्याघमर्षोदसरिद्वराया पदं पदं तीर्थपदः प्रपन्नाः।
बोलिए।
मार्गन्ति यत्ते मुखपद्मनीडैश्छन्दः सुपर्णैर्ऋषयो विविक्ते।
मार्गन्ति यत्ते मुखपद्मनीडैश्छन्दः सुपर्णैर्ऋषयो विविक्ते।
यस्याघमर्षोदसरिद्वरायाः पदं पदं तीर्थपदः प्रपन्नः।
यस्याघमर्षोदसरिद्वरायाः पदं पदं तीर्थपदः प्रपन्ना मार्गन्ति यत्ते मुखपद्मनीडैः छन्दः सुपर्णैर्ऋषयो विविक्ते।
मार्गन्ति यत्ते मुखपद्मनीडैश्छन्दः सुपर्णैर्ऋषयो विविक्ते।
यस्याघमर्षोदसरिद्वरायाः पदं पदं तीर्थपदः प्रपन्नाः।
यस्याघमर्षोदसरिद्वरायः पदं पदं तीर्थपदः प्रपन्नाः।
मेरे ख्याल से आज एक दिन में तो नहीं होगा, लेकिन देखते हैं। भगवान के चरण कमल स्वयं ही समस्त तीर्थ स्थलों के आश्रय हैं। निर्मल मन वाले महर्षिगण वेदों रूपी पंखों के सहारे उड़कर सदैव आपके कमल सदृश मुख रूपी घोंसले की खोज करते हैं। उनमें से कुछ सर्वश्रेष्ठ नदी गंगा में शरण लेकर पद पद पर आपके चरण कमलों की शरण ग्रहण करते हैं, जो सारे पाप फलों से मनुष्य का उद्धार कर सकते हैं। ऋषि विविक्ते, विविक्त का मतलब होता है अनासक्त, विविक्त का मतलब होता है अनसंग, जिसकी आसक्ति जगत में किसी से नहीं है, मतलब अकेले रहते हैं। ऋषि विविक्ते, ऋषि का मतलब होता है जो मंत्र के दृष्टा हैं, मंत्र के दृष्टा, मंत्रों को जानने वाले हैं। वेद के विभिन्न मंत्र ऋषियों के द्वारा प्रकट किए गए हैं। ऋषियों के द्वारा प्रकट किए गए मतलब उनके, उनके अंतःकरण में भगवान ने उन मंत्रों को प्रकट कराया है और एक एक मंत्र को प्रकट कराने वाले, आविर्भूत कराने वाले एक एक ऋषि हैं। तो ये ऋषिगण विवेकते जगत की असेंबली से, लोकसभा से दूर रह करके, जनता की बातें भगवान के बारे में नहीं होती हैं, तो जनता से दूर रहते हुए, अकेले रहते हुए, अनासक्त रहते हुए, ते मुखपद्म नीड़ई ही, नीड़ का मतलब होता है घोंसला, आपके, ते मतलब आपके कमल सदृश मुख पद्म, कमल सदृश मुख ही जिनका घोंसला अर्थात उद्गम स्थान है, अर्थात जो उससे प्रकट होकर के, प्रकार नहीं होना चाहिए, प्रकट होकर उसी में प्रवेश करते हैं। छंदः सुपर्णे, ऐसे वैदिक स्रोत रूपी पक्षियों के द्वारा, मुख पद्म नीड़य छंदः सुपर्ण, ये एक साथ लीजिएगा। ऐसे सुपर्ण, सुपर्ण मतलब पक्षी, ऐसे पक्षी जो, ऐसे वेद रूपी पक्षी जिनके घोंसले भगवान के मुख ही हैं, भगवान के मुख कमल हैं। क्यों? भगवान के मुख कमल से ही सारे वेद प्रकट होते हैं और उन्हीं में वह पर्यवसित अर्थात उन्हीं में वह वापस लौटते हैं। वेदेश सर्वेर अहम एव वेद्यो, सारे वेदों के द्वारा मैं ही जानने योग्य हूं, भगवान कृष्ण कहते हैं। तो इसका मतलब है कि सारे वेदों का तात्पर्य भगवान श्री कृष्ण ही हैं, यानी भगवान श्री कृष्ण का ही आश्रय, भगवान कृष्ण का ही वर्णन सारे वेद करते हैं। वो भिन्न भिन्न बातें बोलें, लेकिन मुद्दा यह है कि वह जीव को भगवान की तरफ ही लाने वाले होते हैं। जब यह बात आ रही है तो मुझे बात समझानी पड़ेगी। देखिए, वेदों में भी कर्मकांड का वर्णन है, जहां पे भोगों की बात होती है। तुमको सुंदर स्त्री चाहिए, यहाँ कहाँ मिलेगी? स्वर्ग में मिलेगी। तुम ये यज्ञ करो, तुमको स्वर्ग जाने को मिलेगा। तुमको पुत्र चाहिए, ये चाहिए, वो चाहिए, तुम ये यज्ञ करो। तो अब देखिए क्या हो रहा है कि जो जीव किसी की कोई भी बात नहीं मानना चाहता, जो कि बद्ध जीव का प्राइमरी लक्षण है, स्वैर आचरण, वह अपने भोग की प्राप्ति के लिए कम से कम वेद की बात मानना शुरू करता है। तो इससे उसका धीरे धीरे करके हृदय का शुद्धिकरण हो रहा है। तो यद्यपि बात हो रही है भोगों की प्राप्ति की, लेकिन उसमें नियम बताए जा रहे हैं। उसके बाद जब वह भोग भोग कर कई जन्मों में दुखी हो जाता है, तब उसे ज्ञान मार्ग के बारे में बताते हैं कि तुम आत्मा का अन्वेषण करो, तुम ब्रह्म का अन्वेषण करो। फिर वह उससे भी पूरी तरह संतुष्ट नहीं होता है, तब वह होगा भी नहीं, तो अब वह भगवान की भक्ति की तरफ, उसको भगवान की भक्ति की बात वेद ही बताते हैं। तो आप देख रहे हैं क्रमशः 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 सभी जीवों को भगवान की ओर लाने का कार्य वेद कर रहे हैं। समझ में आई बात? वेद भगवान के ही मुख से प्रकट हुए, वह कर्मकांड भी भगवान वेद का ही अंग है और वेद भगवान से प्रकट हुए, तो कर्मकांड भी भगवान ही देने वाले हैं। लेकिन भगवान उसको सर्वश्रेष्ठ नहीं बता रहे हैं, क्योंकि लोगों की ऐसी मानसिकता है कि अब वह कर्मकांड ही स्वीकार करेंगे, भक्ति स्वीकार नहीं करेंगे। तो अपनी तरफ लाने के लिए भगवान उस कर्मकांड के मार्ग को भी वेद के द्वारा देते हैं, वो वेद के बाहर वो मार्ग नहीं है। Is it okay? इसी बात को भगवान ने गीता में कहा है, ये ये यथा माम प्रपद्यन्ते ताम तथैव भजाम्यहम मनुष्य पार्थ सर्वशः। ये यथा माम प्रपद्यन्ते ताम तथैव भजाम्यहम मम वर्तमानुवर्तन्ते मनुष्यः पार्थ सर्वशः। जो जिस प्रकार से मेरी शरण लेता है, मैं उस प्रकार से उसका भजन करता हूँ, और निश्चित ही पार्थ सभी मनुष्य मेरे ही पथ पर हैं। तो सभी पथ भगवान की तरफ जाने का एक सोपान है, एक लेवल है। तो अगर कोई देवता की पूजा भी कर रहा है तो वह भगवान का, वो देवता भी भगवान से अलग नहीं, तो धीरे धीरे वहां से प्रगति करना शुरू किया। वह देवता की पूजा, भगवान की पूजा नहीं कर रहा है, लेकिन देवता भगवान से अलग भी नहीं है, तो वहां कम से कम वह किसी को अथॉरिटी मान रहा है, तो धीरे धीरे प्रगति कर रहा है। तो क्या मैं सब बातें क्यों कह रहा हूं? वेद भगवान के मुख रूपी घोंसले से बाहर निकल रहे हैं और बहुत सारे स्थानों में पक्षी जाता है। उसी प्रकार से बहुत सारे विषयों का प्रतिपादन वेद करते हैं, बहुत सारे साधनों का प्रतिपादन वेद करते हैं, लेकिन अंततोगत्वा वह भगवान में ही पर्यवसित होते हैं। वह सारी बातें भगवान के तात्पर्य को समझाने के लिए होती हैं, भगवान को ही तात्पर्य के रूप में समझाने के लिए होती हैं।
वासुदेव परा वेदा, वासुदेव परामखा, वासुदेव परम ज्ञानम, वासुदेव परम तपः इत्यादि श्लोक हमने प्रथम स्कंद के दूसरे अध्याय में सुने हैं कि सारे वेदों का तात्पर्य भी भगवान वासुदेव हैं, सारी तपस्याओं का उद्देश्य भगवान वासुदेव हैं, सारे सारे यज्ञों का उपदेश भी मख मतलब यज्ञों का उपदेश, उद्देश्य भी भगवान वासुदेव को ही संतुष्ट करना है। कुछ समझ रहे हैं बात? ये सब श्रीमद् भागवत में बड़ा स्पष्ट बताया जाता है, अन्य जगह भी ऐसे क्लियरली नहीं बताया जा रहा है, लेकिन उसका उद्देश्य यही है कि व्यक्ति को धीरे धीरे भगवान वासुदेव का भक्त बना दिया जाए। तो ये समझ में आ रही उपमा क्यों दी जा रही है? यद्यपि वेद बहुत सारी बातें बोल रहे हैं, लेकिन उस सारी बातों का प्रयोजन ये है कि वह लोगों को भगवान का भक्त बनाना चाहते हैं। Is it okay? तो ये जो भक्ति में लाना चाहते हैं, ये हो गया उन पक्षियों को वापस भगवान के मुख कल में प्रवेश करना। आप कुछ कहना चाह रहे थे? माइक पे बोलिए, माइक पे बताइए।
क्रमशः शुद्धिकरण के द्वारा।
यस, क्रमशः शुद्धिकरण, क्रमशः शुद्धिकरण करते करते वह भगवान का भक्त बन जाए। हर जीवात्मा भगवान का भक्त है। नित्य सिद्ध कृष्ण प्रेम साधु को नोय, श्रवण आदि शुद्ध चित्त कोरिबे उदय। उसका हृदय अगर शुद्ध है, हो जाएगा, तो उसका जो भगवान के प्रति भक्ति है वह जागृत हो जाएगी। तो आप जान रहे हैं वेद के हर व्यक्ति भागवतम सुनने के लिए अधिकारी नहीं होगा। देखिए, मैं कल जो बोल रहा था तो एक भक्त मुस्कुरा रहे थे, मुस्कुरा रहे थे कल्याण प्रभु कहते, उनके मन में था ऐसा क्या है। मैं बता रहा था कि वे भागवतम की सुनने की इच्छा रखने वाले अत्यंत श्रेष्ठ लोग हैं, उनसे श्रेष्ठ कोई है नहीं। तो कल्याण प्रभु बोले, इसमें कौन सी बड़ी बात है? बड़ी बात है तो अपने तंग अपने संग कोई एक और व्यक्ति क्यों नहीं ला पाए बेटा? ला के दिखाओ, कल से एजेंट बन जाओ हमारे आप। हर व्यक्ति को लाओगे पाँच सौ रुपये दूंगा <laughs> लेकिन वो एक दिन का नहीं, एक साल तक कथा सुने। It is just that difficult, you can not bring to this class, you can not bring. वो जो प्रोफेशनल कथाकार है जो कहानी सुनाते हैं और वो वो सब उसकी बात नहीं कर रहे, वो तो अपने आप ही आ जाते हैं। लेकिन प्रैक्टिकल प्रॉपरली एक एक श्लोक को समझने की इच्छा करने की एक इच्छा ही रेयर है। जस्ट अमेजिंग। तो अब हर व्यक्ति तो भागवत सुनने का अधिकारी है नहीं, तो भाई कर्मकांड में तो चलो कर्मकांड में रुचि तुम्हारी, कर्मकांड में सुनो, वो बातें बताओ, लेकिन धीरे धीरे करके उद्देश्य उनका यही है वेद का कि उसको भगवान की तरफ लाया जाए। तो उम्मीद है कि इस दृष्टांत को आप समझ गए होंगे। अच्छा, यत मार्गंती, जिनका अन्वेषण करते हैं, यानी वेद रूपी पक्षी, यानी वेद की मंत्रों का आश्रय लेकर जिनका अन्वेषण करते हैं, मतलब जिन भगवान का अन्वेषण करते हैं, खोजते हैं वेद के द्वारा, वेद के द्वारा भगवान को जानते हैं। यानी कि पहला मार्ग क्या हुआ? वेद के मंत्रों के द्वारा भगवान का, भगवान की जानकारी होती है। वेद ही बताते हैं कि भगवान कौन है।
स्पष्ट है। तो इसलिए कोई कहे कि भाई किसने भगवान को देखा है? वेदों ने देखा है और वेद हमको बता रहे हैं कि भगवान है। तथा यहाँ पे संस्कृत में नहीं, खाली अन्वय पूरा करने के लिए बोला रख गया है। तथा दूसरा मार्ग बताना है, यस जिनके चरण कमल, जिन भगवान के चरण कमल, अब शब्द देखिए, अघमर्ष उदसरित वरायः, बड़ा सुंदर शब्द है। अघ मतलब होता है पाप, मर्ष मतलब होता है उसको नष्ट करने वाला। तो अघमर्ष का मतलब होता है पापों को नष्ट करने वाला। उदक मतलब होता है जल, तो उद मतलब जल। तो अघमर्ष उद यानी कि पाप को नाश करने वाला जिनका जल है, उन सरित, सरित का मतलब होता है नदी, तो उन सारी नदियों में जो जिनका जल पापों का नाश करने वाला है, उनमें वराया, उनमें सर्वश्रेष्ठ जो हैं वो कौन है? गंगा। समस्त पापों की नाशक समस्त नदियों में श्रेष्ठ गंगा के पदम अर्थात उद्गम स्थान है। भगवान के चरण कमलों से गंगा जी आई हैं। भगवान वामन देव ने तीन पग भूमि नापने के लिए अपने पांव बढ़ाए थे, तो आप भक्त लोग जानते हैं कि एक पग से, दूसरे नहीं, एक से नहीं, दूसरे वाले से थे ना, कौन से वाले से थे भाई? दूसरे वाला था जो काफी लंबे थे, हम भूल गए। तो दूसरे वाले पद को वह ब्रह्मांड को फाड़ दिए थे, तो ब्रह्मांड की लेयर्स फट गई और उसमें से जो कारण सागर का जल था वह बह करके रिस करके आया और भगवान के चरणों को धुल करके फिर वह नीचे आया। तो ब्रह्मा जी के कमंडलों में, फिर वहां से शिव जी, फिर शिव जी के एक जटा से निकल करके उस तीनों लोकों को पवित्र करते हुए जगत में आया। तो इसलिए कहा जाता है कि भगवान के चरण कमलों से गंगा जी का उद्गम स्थान है। भगवान जी के चरण, सॉरी, भगवान के चरण कमल गंगा जी के उद्गम स्थान है। तो वराया मतलब गंगा जी, वराया मतलब सर्वश्रेष्ठ, वराया मतलब गंगा जी क्यों? वर वरेण्यम वरायः, वर वराया का मतलब होगा सर्वश्रेष्ठ, स्त्रीलिंग, सबसे सबसे अच्छी, सर्वश्रेष्ठ जो हैं। गंगा जी का नाम नहीं रखा गया है, बोला जा रहा है, उनका गुण बोला जा रहा है कि भाई जो भी नदियां जिनका जल पवित्र करने वाला है, पापों को नाश करने वाला है, उनमें जो सर्वश्रेष्ठ हैं उनका पदम अर्थात उद्गम स्थान भगवान का चरण कमल है। तो अब पूछेगा, जो शास्त्र जान रहा है वो समझ जाएगा कि भाई सर्वश्रेष्ठ नदी जो पाप नाश करने में है वो कौन है? गंगा जी। तो गंगा जी के बारे में बोलना है। तीर्थ पदम पदम, आपके उन चरण कमलों का जो सभी तीर्थों के आश्रय हैं, हम प्रपन्ना आश्रय लेते हैं। उन पद का आपके चरण कमल, पदम मतलब आपके चरण कमल जो तीर्थ पद है, सारे तीर्थ भगवान के चरणों में निवास करते हैं। अब ऐसा क्यों? तो एक क्वेश्चन आप बिठा लीजिए, सुनाया गया था कि गंगा जी में पूरे ब्रह्मांड के साढ़े तीन करोड़ पवित्र स्थल निवास करते हैं और वह गंगा जी भगवान के चरणों में रहती हैं। तो स्वाभाविक सी बात है कि भगवान के चरणों में सारे तीर्थ रहते हैं। ठीक है, इसलिए भगवान को तीर्थ पद कहा गया है। मार्गंती यत्ते, जिनके चरणों का, जिनका अन्वेषण करते हैं। मार्गंती मतलब मार्गंती, मार्ग ढूंढना होता है ना, भगवान कहाँ ये रास्ते में, किस रास्ते से वहां पहुंचेंगे, उस तरह से मार्गंती अर्थात अन्वेषण, अन्वेषण करते हैं, खोजते हैं भगवान के चरणों को। किनके? ते, आपके। आपके कौन? तो कहते हैं मुखपद्म नीड़ः छंदः सुपर्णय ऋषियों विव्यक्त, जो ऋषिगण अनासक्त हैं, जगत में किसी से भी आस-, आसक्त नहीं है, वह आपके चरण कमल, सॉरी, आपके मुख कमल जिनके घोंसले हैं, उनके उन वेद रूपी पक्षियों के सहायता से ऋषिगण जो अत्यंत अनासक्त हैं, वह आपके चरण कमलों का अन्वेषण करते हैं। ये पहली लाइन का अर्थ है। दूसरा कहते हैं यस्य, व-, जिन चरण कमलों, जिनके, यस का मतलब होता है जिनके, जिनके चरण कमल अघमर्ष उदसरित वरायः, पाप नाश करने वाला जल जिन नदियों का है उनमें सर्वश्रेष्ठ गंगा जी का पदम अर्थात उद्गम स्थान है। उन पदम यानी उन चरण कमलों का प्रपन्ना हम शरण लेते हैं, तो वो चरण कमल कैसे हैं? तीर्थ पद हैं, अर्थात सारे तीर्थ उनमें निवास करते हैं। तीर्थ शब्द से कह देना, समझ लेना चाहिए कि वह पापों का नाश करने वाले हैं और पुण्य को प्रदान करने वाले हैं। तो इस, इन दो प्रकार से लोग भगवान के चरणों की प्राप्ति करते हैं, भगवान के चरणों का ज्ञान प्राप्त कर लेते हैं। डिफिकल्ट था, समझ में आया? एक वेद के मार्ग से और एक गंगा जी के मार्ग से। और एक जगह लिखा गया है कि गंगा जी के तट पर बैठकर वेद पढ़ने के मार्ग से। <laughs> ये भी अर्थ लिखा गया है कि गंगा जी के तट पर बैठ गया और वेद पढ़ रहा है, तो ये भी तरीका है। श्रीधरी, जो ज्ञात वस्तु होती है उसी का आश्रय लिया जा सकता है, ये अज्ञात वस्तु का आश्रय तो नहीं लिया जा सकता है। आप कह रहे हो कि भगवान के चरण कमलों का आश्रय लेकर के, पिछले श्लोक में कहा गया है कि सब व्यक्ति नहीं लेते हैं तो दुख की प्राप्ति हो ले-, होती है और लेते हैं तो संसार का सा-, संसार से निवर्तन हो जाता है। तो कोई जानेगा तब ना संसार, तब तो संसार भगवान के चरण कमलों का आश्रय लेगा, तो कैसे भगवान के चरण कमलों जाने जाएंगे? तो इस पे श्लोक कहते हैं, अतएव उस भगवान कृष्ण के, उन भगवान कृष्ण के चरणों के ज्ञान का साधन बतलाते हुए देवगण यह श्लोक कहते हैं। भगवान के चरण कमल कैसे जाने जाएंगे? तो इन दो मार्गों से जाने जाएंगे। श्री भगवान के चरणों का अन्वेषण ऋषिगण एकांत में उन वेद के मंत्र रूप पक्षियों के द्वारा करते हैं। वेद के द्वारा करते हैं अर्थात वेद के मंत्रों, वेद की शिक्षा के द्वारा करते हैं, जिन वेद मंत्रों का आश्रय स्थान भगवान का मुख कमल है। जैसे पक्षीगण अपने घोंसले से निकलकर इधर उधर भ्रमण करके पुनः अपने घोंसले में प्रवेश कर जाते हैं, उसी तरह हे भगवान आपके ही मुख से निकले हुए वेद मंत्रों का पर्यवसान आपके मुख में ही हो, हो जाता है। उन वेदों के सहारे ही ऋषिगण आपके चरणों का अन्वेषण करते हैं। तो बात समझ में आ गई, आगे पढ़ते हैं। जिन नदियों का जल पापों का विनाश करने वाला है, उनमें श्रेष्ठ नदी गंगा का उद्गम स्थान भी श्री भगवान का चरण कमल ही है। अतएव गंगा का सेवन करने वाले भी गंगा के उद्गम स्थान श्री भगवान के चरणों को ही प्राप्त करते हैं। ये भी क्लियर हो गया। गंगा जी भगवान के चरणों से आई हैं और वह भगवान के चरणों की प्राप्ति कराती। जरा समझ लीजिए भाई, देखिए भगवान के चरण तो हृदय में ही, भगवान अंदर ही बैठे हुए हैं। आगे के श्लोकों में और क्लियर हो जाएगा। तो क्यों नहीं दिख रहे हैं भगवान? क्योंकि हृदय अपवित्र है। बिल्कुल समझ में आ रहा है बात। तो वेद का, वेद का संपर्क प्राप्त करके व्यक्ति पवित्र होता है, तो भगवान समझ में आने लग जाते हैं। ऐसे ही गंगा जी में बार बार स्नान करके जीव की अविद्या का नाश होता है, पाप नष्ट होते हैं, तो भगवान की प्राप्ति होने लगती है। भगवान कोई ऐसे नहीं है कि कोई और हो, उनके चरण कहीं से इंपोर्ट किए जाएं, वह तो अंदर ही बैठे हैं, लेकिन हम बाहर देख रहे हैं, हम बाहर देख रहे हैं, इसलिए अंदर की वस्तु को भी नहीं देख पाते। ये कारण है। आगे और श्लोकों में क्लियर हो जाएगा इन सब बातों को। ये सानुबंधे सत्यदेह गेहे इत्यादि। तो अब गंगा जी हों चाहे वेद हो, दोनों ही भगवान के द्वारा प्रकट हो रहे हैं। वेद भगवान के मुख से प्रकट हो रहे हैं, गंगा जी भगवान के चरणों से प्रकट हो रही, तो दोनों एक ही प्रकार से कार्य करते हैं, जीव की अविद्या का नाश करने वाले हैं और उसके द्वारा भगवान की प्राप्ति हो जाती है। बाल प्रबोधिनी, जैसे पक्षीगण अपना घोंसला छोड़कर इधर उधर परिभ्रमण करके वापस वहीं आते हैं, उसी प्रकार वेद भी कर्म आदि विभिन्न मार्गों का वर्णन करके आपकी प्राप्ति ही कराते हैं। कुछ समझ में आया? यही बात मैं व्याख्या कर रहा था कि हर व्यक्ति का अलग अलग अधिकार है, हर व्यक्ति तुरंत भागवतम सुनने नहीं आ सकता। उसके कान हैं लेकिन इंक्लिनेशन नहीं है। कोई तो बोल रहा था, हाँ एक बात हम पूछ रहे थे कि माँ जब करती हैं, कहती हैं हाँ वो जब भी फोन करो कहती हैं अगली एकादशी से करना शुरू करूंगी। ऐसा लग रहा है कि अगली एकादशी तक तो कुछ बोलेंगी ही नहीं। आप में से कोई ऐसा व्यक्ति है जो एकादशी का वेट करके जब करना शुरू किया हो यहाँ पे? एनीवन here? जिस दिन से बताया गया उसी दिन से जब करना शुरू कर दिए थे ना, तो जिसको करना होता है वो उसी दिन से शुरू करता है, और जिसको नहीं करना होता है उसकी एकादशी कभी आती ही नहीं है। <laughs> समझ आ गया? तो अब कारण क्या है, उनको विश्वास ही नहीं होता है। बस क्या देखिए, भ्रम करने में तो भगवान इतने अद्भुत हैं कि परशुराम जी भी भ्रमित हो गए कि ये क्षत्रिय हैं, लक्ष्मण जी स्वयं बलराम जी हैं और भगवान श्री राम, भगवान श्री राम और लक्ष्मण जी को देख करके वो सोचा तो छोटा बच्चा है, ये छोटा लड़का क्षत्रिय का बड़ा बदतमीज बात कर रहा है। <laughs> परशुराम जी कितने बहुत खराब बात कर रहा है, हमारे फरसों को नहीं देख रहा, हमारे फरसों को नहीं देख रहा, अभी काट दूंगा, ये कर दूंगा, वो कर दूंगा। <laughs> और ब्रह्म और, और लक्ष्मण जी तो डरते नहीं, लक्ष्मण जी क्या डर रहा है किसी से, वो और <laughs> मिर्ची लगने वाली बातें बोल रहे हैं, उनको परशुराम जी को और गुस्सा आ रहा है, दिखाऊं परसों आप, अरे मैं तुमको छोड़ रहा हूं, मैं तुमको छोड़ रहा हूं। अच्छा अच्छा, तो जब भगवान के अवतार भगवान को नहीं समझ पाए तो हम लोग कौन सी खेत के मूली हैं, मतलब कहमत ना है, समझ गए ना। सो इसलिए सुनना पड़ता है, ठीक है। तो विभिन्न लोगों की अधिकार के अनुसार कितना उनका हृदय शुद्ध है, कितना वो डोज ग्रहण कर सकते हैं, वेदों ने अलग-अलग मार्गों का वर्णन किया ताकि धीरे-धीरे वो शुद्ध होकर के अंत तो कृत्वा भगवान की भक्ति करके भगवान की प्राप्ति कर लें। तो ये उपमा कैसे दी जा रही है? ऋषि जो वेद के हैं वो वेद के मंत्र बहुत सारी बातें वर्णन करते हैं, विभिन्न दिशाओं में बातें करते हैं। Do you agree with that? वो जिस प्रकार से एक पक्षी घोंसले से निकल के विभिन्न दिशाओं में जाते हैं, लेकिन लौट के से वापस घोंसले में ही आते हैं। वे ऋषिगण किस लिए मेरे चरणों का अन्वेषण करते हैं? मान लो भगवान ये प्रश्न करें तो यदि यह प्रश्न हो तो कहते हैं कि उन चरण कमलों के सभी तीर्थों के आश्रय होने के गुण के कारण उनके ध्यान से सभी प्रकार के पापों का नाश हो जाने से परम पुरुषार्थ के लाभ के लिए वैसा करते हैं। क्योंकि भगवान तीर्थपद हैं, भगवान के चरण कमल सभी तीर्थों के आश्रय हैं और वे हर प्रकार के पापों का नाश करते हैं केवल उनका ध्यान करने से। तो ध्यान तो तब करोगे जब वो समझ में आएंगे, जब मालूम हुआ कि भगवान के चरण कमल ये हैं तब ना ध्यान करेंगे। जैसे आप कभी ध्यान करते ही होंगे भोजन के बारे में, आज क्या बनेगा, आज यह बनाओ, ये आज यह बनेगा। अगर आपकी कोई फेवरेट वस्तु बने तो ध्यान पहले ही चालू हो जाता है, खाना खाएंगे बाद में, ध्यान पहले हो जाता है कि आज ये बन रहा है, आज ये बन रहा है, खुशबू आ रही है। तो आप जिसकी खुशबू ही ना आए, जिसका नाम ही ना जाने, उसका ध्यान क्या करेंगे? तो नाम या जो कोई गुण है वह तो आप वेद के द्वारा जानते हैं, तो वेद उस भगवान के चरण कमल का वर्णन करते हैं, तो उस पे वो ध्यान करते हैं। तो वह चरण कमल के प्रति क्यों आकर्षित हैं? क्योंकि भगवान के चरण कमल सभी तीर्थों के आश्रय हैं, यानी कि वह हर प्रकार के पापों को नाश करने वाले हैं। पाप का नाश हो जाएंगे तो परम पुरुषार्थ की प्राप्ति हो जाती है। परम पुरुषार्थ मतलब भगवान का प्रेम। बेसिकली यहाँ पे पाप नाश करने का मतलब है हृदय में जो भी अनर्थ है उनकी नष्ट हो जाए। जैसे देखो, बहुत सिंपल सी बात है, आज एक भक्त को मैंने भागवत अध्यापन ग्रुप का लिंक दिया और उन्होंने उस बात की बहुत सराहना करी कि इसमें पीडीएफ भी है, उसमें ऑडियो भी है और सब कुछ है। और उन्होंने फीडबैक दिया कि वो ऐसे इस प्रकार के किसी स्रोत की को ढूंढ रहे थे, अन्वेषण कर रहे थे। तो ये इस प्रकार की जो इच्छा है किसी भी व्यक्ति के हृदय में आ रही है कि मुझे भागवतम सुनना। एक और भी भक्त हमको यहाँ पे बोल रहे थे कि वह गीता सुनना चाहते थे, बड़ा उनका आग्रह था, वो सोच रहे थे कौन सुनाएगा। ये सब पूर्व के किए गए महान पुण्यों के कारण है। एक भक्त हमारे सामने ही बैठे हुए बोल रहे थे वृंदावन आते थे चले जाते थे, आते थे चले जाते, तो सोच रहे थे कि मैं आता जाता ही रहूंगा या मैं कभी यहाँ पे हमेशा रह भी पाऊंगा। ये सबकी इच्छा आती क्या ऐसी? हमें बहुत से लोगों को बोलते हैं कि पास धन है, सब कुछ है और आके यहाँ पे रह भी सकते हैं, फिर भी नहीं रह पाते हैं। जैसे एक नेगेटिव उदाहरण दे रहा हूं, इस जीवन में कभी कभी रोग हो जाता है, उसका कारण नहीं मालूम चलता, नहीं होता ना कि ये रोग हमको हो क्यों रहा है। क्या कभी हुआ आप लोगों के संग ऐसा? ये रोग क्यों हो रहा है, ये पीछा ही नहीं छोड़ रहा है, ऐसा क्यों कर रहा है, क्यों हो रहा है? तो पहले किए गए कुछ कर्म का प्रभाव है। उसी प्रकार से नेगेटिव को पॉजिटिव में ले लीजिए, उसी प्रकार से ये जो इच्छा है भागवतम सुनने की, ये पहले के किए गए महान पुण्यों का फल है। जो व्यक्ति प्रारंभ में इस इच्छा से युक्त होता है उसको नहीं पता है, लेकिन हम हम लोग शास्त्र के आधार पर समझ रहे हैं, पूर्व अभ्यासेन तेन व ह्रियते ही वशोपि सः। पूर्व के अभ्यास से भक्ति योग जो पहले किया है, इस कारण से अपने आप इच्छा हो रही है भक्ति करने की, लेकिन अपने आप नहीं हो रही है, भगवान इच्छा फिर जागृत कर रहे हैं पिछले जन्म में हमने जो भक्ति करी है। और जैसे ही मैं इस व्यक्ति इस चीज़ को देखता हूँ मुझे बहुत प्रसन्नता होती है, चाहे किसी में भी हो, कोई माता जी हो चाहे प्रभु जी हो, भागवतम को सुनने की ऐसी इच्छा या Bhagavad Gita को सुनने की ऐसी इच्छा, this is very rare. और सही में भगवान इस बात को ब्लैक में ही रखते हैं, अंधेरे में रखते हैं कि मुझे ये इच्छा क्यों है, मुझे मतलब आप सभी लोग को, आपको नहीं पता कि इच्छा कहाँ से आने लगी, सबकी तो इच्छा नहीं होती इस प्रकार से। तो अब मैं ये सब बातें क्यों कह रहा हूं, जब व्यक्ति के पाप नष्ट हो जाते हैं, यानी भक्ति प्रतिबंधक कर्म, सुनाई पड़ रहा है ये बात, जो भक्ति में प्रतिबंध प्रस्तुत कर रहे हैं कि नहीं नहीं नहीं, नहीं जा सकते तुम, नहीं कर सकते हो, तो वो जो हृदय में रुकावट है वो हट जाती है, तो भक्ति के प्रभाव तो एकदम गंगा जी की तरह होता है। काम, क्रोध, लोभ, मोह, मद, मत्सर, ये सब अनर्थ जो हैं ये दबाए रखते हैं हम लोगों को। तो किंचित मात्र जब या जितनी मात्रा में हृदय शुद्ध हो जाता है उतना ये भक्ति का प्रवाह निर्बाध रूप से होता है। समझ रहे हैं बात? तो मान लो एक जन्म में नहीं हुआ तो दूसरे जन्म में करेगा, लेकिन वो जो उसका बैकअप है पहले का, वो उसके भक्ति के प्रतिबंध को रोक दे, हटा देता है। इसीलिए आप देखो जो कुछ अन्य लोगों को बोलोगे जब करने के लिए, तो वो जब करेंगे ही नहीं, वो करें, माला दे दीजिए, सब कुछ दे दीजिए, फिर भी नहीं करेंगे, तो उनको भी रोका हुआ है उनका अनर्थ। क्या ये सारा विज्ञान आप समझ पा रहे हैं?
तो क्योंकि भगवान का ध्यान करने से सारे पाप जो भक्ति के प्रतिबंध, प्रतिबंधक कर्म है वह सब नष्ट हो जाते हैं, और फिर जब नष्ट हो जाएंगे तो भक्ति बड़े आराम से करेगा, तो भगवान की प्राप्ति करने में क्या कठिनाई है। तो इसलिए वह भगवान के चरण कमलों का अन्वेषण करते हैं। इसलिए करते हैं क्योंकि भगवान के चरण कमलों का ध्यान ढूंढ लेंगे, उन पर ध्यान करेंगे तो सारे अपराध, सारे पाप सब नष्ट हो जाएगा और भगवान के प्रेम की प्राप्ति हो जाएगी। इसलिए अन्वेषण करते हैं वेद के पक्षियों के द्वारा, वेद रूपी पक्षियों के द्वारा। क्षमा कीजिएगा, पढ़ लेना भाई, दोबारा पढ़ लेना, समझ में आएगी बात। अच्छा, इसलिए कहते हैं तीर्थ पद भगवान। अब ये क्या बात हुई? देखिए, जैसे तीर्थ सभी प्रकार के पुण्यों को देने वाला है और सभी प्रकार के पापों का नाश करने वाला है, और एक तीर्थ ऐसा करता है, तो उसी प्रकार से भगवान के चरण कमल तो सभी तीर्थों के आश्रय है, तो वह सभी प्रकार के पापों का नाश करने वाले हैं और हर प्रकार के पुण्य को देने वाले हैं। अब भगवान के तीर्थ पद यानी कि भगवान के चरण कमलों का जो ये सभी तीर्थों के आश्रय देने का गुण है, उसको स्पष्ट करने के लिए आगे कहते हैं। क्या कहते हैं जरा देखिए, भगवान के चरण कमलों के तीर्थाश्रयत्व को ही स्पष्ट करने के लिए कहते हैं अगमर्ष उदसरित वरायाः। कैसे भगवान के चरण कमल सभी तीर्थों के आश्रय स्वरूप हैं, इसको इस शब्द से प्रकट कर रहे हैं, स्पष्ट कर रहे हैं। पापों का नाश करने वाले जल से युक्त नदियों में सर्वश्रेष्ठ गंगा जी, जिनमें साढ़े तीन करोड़ तीर्थ आश्रय प्राप्त करते हैं, उनका उद्गम स्थान भगवान का चरण कमल है। तो इससे यह सिद्ध हुआ कि भगवान के चरण कमलों में ही सारे तीर्थ निवास करते हैं, कम से कम साढ़े तीन करोड़ तो करते ही हैं और उससे अधिक भी। ठीक है। ओके। श्रीमद वीर राघव व्याख्या 3.5.41, थोड़ा सा उसका अंश लिया हूं मैं। जब गंगा जी के सेवन से ही सभी पाप दूर हो जाते हैं तो उनके उत्पत्ति स्थान जो ये भगवान के चरण कमल हैं, उनका सेवन करने वालों के पापों के दूर होने के विषय में तो कहना ही क्या। जब गंगा जी में इतनी शक्ति है कि सारे पापों को नष्ट करने वालों में सर्वश्रेष्ठ हैं और उनका उद्गम स्थान, उनका सोर्स जो है वह है भगवान है, भगवान के चरण कमल है, तो भगवान के चरण कमल का ध्यान करने से कितना पाप नष्ट हो जाएगा उसका कुछ हिसाब ही नहीं है। और बात तो यही है कि कोई हिसाब नहीं है। अयम ही कृत निर्वेशो जन्म कोट्यन अहंसामपि यद व्याजहार विवशो नाम स्वस्तयनम हरे। विष्णु दूतों ने कहा कि अयम, ये अजामिल देख रहे हो ना इसको, यही ना, हाँ ये देख रहे हैं, अयम ही कृत निर्वेशो, इसने, इस अजामिल ने निश्चित ही कृत निर्वेशो सारे प्रायश्चित कर लिए।
कितने जन्म का कर लिए? मान लो यमदूत कहते तो कहते हैं कि जन्म कोटि अहंसाम अपि, करोड़ों करोड़ों जन्मों के भी। तो इस बात को सुनकर के यमदूत तो उछल पड़े, करोड़ों जन्म के? अरे एक जन्म के एक भी पाप का प्रायश्चित नहीं किया है और आप कहते हो करोड़ों जन्म के, कब किए इसने? तो कह रहे हैं यद व्याज हार विवश, जब इसने विवश अवस्था में, अवश अवस्था में न चाहते हुए यद व्याज हार बोला, मन नहीं लगाया, केवल बोला, यद व्याज हार विवश नाम स्वस्थ यदम हरि, एक नाम बोला था भगवान हरि का, Hare Krishna Hare Krishna कृष्णा कृष्णा हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। किसी को जीवन में अगर ये श्लोक भी पता हो जाए, याद ही कर लेना, अयम हिकृत निर्वेशो जन्म कोट्यहंसामपि यद व्याजहार विवश नाम स्वस्तयनम हरे। 6.2.7 या 8 होगा, देख लेना इसमें आप। बहुत बड़ा श्लोक है, विष्णु दूतों के द्वारा बोला गया है। तो वो सबसे पहले नाम को मुख्यता देगा। आज ही बात हो रही थी एक भक्त से कि भाई प्रचार करना चाहिए, तो हमने कहा किसका प्रचार करना चाहिए, किस चीज का प्रचार करना चाहिए? तो वो चुप हो गए, उत्तर ही नहीं दिए थे, कुछ गलत तो नहीं कह रहे हैं। हमने कहा अरे प्रचार करना चाहिए, तो भाई प्रचार तो किसी चीज का होता है ना, प्रचार का प्रचार तो नहीं करना चाहिए ना। प्रचार किसी चीज का करते हैं आप, आलू का प्रचार करो या अचार का प्रचार करो, किसी चीज, कुछ तो प्रचार कोई वस्तु होती है ना, तो प्रचार तो भगवान के नाम का हो रहा है ना। तो स्वयं जब अपने जीवन में महत्व मानेंगे तब ना प्रचार करेंगे, या जो चीज़ हमारे लिए जीवन में महत्वहीन होती है उसका प्रचार करते हैं। जरा आप सुनिए, बड़ी कड़वी बात लगी होगी। जिस चीज़ को हमारे जीवन में कोई महत्व ही नहीं है उसका प्रचार करते हैं। जरा ये बताइए कि जो आपके माता-पिता भक्ति में सहायता नहीं कर रहे हैं वो कभी आपको प्रचार किए कि बेटा जप करो? बोलिए, माइक बताइए। आपके माता-पिता को नहीं बोल रहा हूँ मैं, खाली बोल रहा हूँ आपके माता-पिता डिवोटी हैं। मैं बोल रहा हूँ कि अगर माता-पिता, देखे ही होंगे लोग, माता-पिता भक्त नहीं है, तो वह कभी क्यों नहीं बोलते कि जप करो? बताइए।
क्योंकि उसका महत्व नहीं समझते।
समझते नहीं, वो उसके लिए महत्वहीन है, इस एब्सोल्यूट टाइम वेस्ट। एक बच्ची को, हमारे ग्रुप में एक बच्ची है, उसके माता पिता लिटरली वास्तव में उसको पागलों के डॉक्टर के पास ले गए कि ये पागल हो गई है, केवल Hare Krishna Hare Krishna कर रही है, <laughs> दिस इज टू मच। और सही बात है, मान लो कोई बच-, उनके रेफरेंस फ्रेम में देखिए तो कोई लड़का बच्चा बोलने लगे mummy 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 mummy, <laughs> वो दो घंटा रोज मम्मी मम्मी करता रहेगा तो उसे पागल ही कहा जाएगा कि नहीं? तो वो लोग सही में मतलब कन्विंस है कि ये बच्चा पागल हो गया हमारा, लिटरली पागल खाने के मतलब पागल के डॉक्टर के पास ही लेके गए। <laughs> ये तो है। तो जिस चीज को आप महत्वहीन मानते हो क्या उसका प्रचार करता है कोई, या जिसको बहुत महत्वपूर्ण मानते हैं उसका प्रचार करते हैं? बहुत इंटरेस्टिंग बात है कि भगवान के नाम और भगवान में कोई भेद नहीं है। तो भगवान, इसी यही बात बोली जाती है कि भगवान का नाम जो बोला उसने सारे तीर्थों का भ्रमण कर लिया है, सारे यज्ञ कर लिए, सारी तपस्या कर ली, सारे वेदों को कई बार पढ़ लिया और उससे भी अधिक।
तो मैं सभी क्यों कह रहा हूं? कहने का अर्थ यह है कि भगवान के चरण कमलों का ध्यान करना अर्थात भगवान के नामों का उच्चारण करने से ही सारे दुर्त, सारे पाप, सारे भक्ति प्रतिबंधक कर्म नष्ट हो जाते हैं और व्यक्ति बड़े उत्साह से भगवान का नाम उच्चारण करता, भगवान की भक्ति में आगे बढ़ता है। प्रभुपाद जी बड़ी अद्भुत बात कहते हैं, this is amazing, this is super amazing. Prabhupada कहते हैं बहुनाम जन्मनाम अंते ज्ञानवान माम प्रपद्यते वासुदेव सर्वमिति स महात्मा सुदुर्लभा। बहुत बहुत जन्मों के अभ्यास के द्वारा जब कोई व्यक्ति ज्ञानवान होता है, गलत बोल गया, जो बहुत ज्ञानवान है वह बहुत जन्मों के अभ्यास के बाद ये समझता है कि भगवान की शरण में जाना चाहिए, भगवान वासुदेव ही सब कुछ है। प्रभुपाद जी कहते हैं कि महाप्रभु इतने कृपालु हैं कि बहुत सारे जन्मों की प्रतीक्षा नहीं करवा रहे, हम जैसे लोगों को, मुझ जैसे व्यक्ति को जो नितांत अज्ञानवान है उसको सीधे ही कृष्ण दे रहे हैं नाम के रूप में। Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare. See look here Krishna is, take it, why don't you take it. एने छे औषधि माया नसीबार लागी, हरि नाम महामंत्रा लाओ तुम्ही मागी। मैं तुम्हारे लिए स्वयं ये हरि नाम रूपी औषधि लेके आया, महाप्रभु कह रहे हैं, कृष्ण स्वयं लेके आए हैं। उसके महत्व को समझना चाहिए। ये भागवतम को सुनने का यही लाभ है कि नाम में श्रद्धा होती है, और नहीं सुनने का यही लाभ है कि नाम में श्रद्धा नहीं होती। लाभ मतलब कोट अनकोट लाभ। कभी कभी लोग मुझसे गाइडेंस लेते हैं और वो समझ नहीं पाते कि जितना वह पीछे नहीं लगेंगे उससे कहीं ज़्यादा हम पीछे लग जाते हैं। <laughs> हमने उनको बताया कि भाई आप इस टाइम भी जप कर सकते हैं, उस टाइम भी जप कर सकते हैं, यहाँ भी जप कर सकते हैं, किसी तरह से, क्योंकि ये ना के ना प्रकार ना किसी तरह से you touch Krishna by chanting Hare Krishna you will be benefited eternally somehow the अयम ही, क्योंकि अजामिल से तुम्हें आज तक मिला नहीं और नहीं अजामिल जैसे लोग उनसे। और अगर अजामिल जैसा कोई व्यक्ति है तो वह भी भगवान के धाम उसी जीवन में चला गया, तो आप में से और मुझ में से ऐसा कौन व्यक्ति है जो कह दे कि मैं जा नहीं सकता? अरे वो पास हो गया, एक नंबर का फेलियर, तो अपना भी कुछ चांस है। अग्रीड? यस। जिस प्रकार तो हम बात सब ये कह रहे थे कि भगवान के चरण कमलों से निकलने वाली गंगा जी इतना पवित्र करने वाली है, तो भगवान स्वयं कितने होंगे, तो इसलिए चरण कमलों का ध्यान करते हैं। अब बड़ी सुंदर बात सुनिए, बहुत सुंदर, जबरदस्त, हमने आज इसको पहली बार सुना था। जिस प्रकार कमल के पत्थर पत्ते पर पानी टिक नहीं सकता, उसी प्रकार भगवान के चरण कमलों का आश्रय लेने वालों के सारे पाप दूर हो जाते हैं। ये बड़ा सुंदर है।
ये उदाहरण दिया जाता है कि जैसे कमल की पत्ती होती है तो उस पर आप जल डाल दीजिए तो जल देखिएगा मोती जैसा एकदम ग्लोब्यूल बन जाएगा और सट से निकल जाएगा, वहां से हट जाएगा तुरंत। तो जो व्यक्ति भगवान के चरण कमलों का आश्रय ले रहा है, मतलब वहां पे स्थित है, तो अब वो वहां स्थित है, मान लो का दो पाप की बूंद उसके उस पर गिर भी पड़ी, लेकिन क्योंकि वो चरण कमल पे स्थित है इसलिए वो जो बूंद है वो तुरंत भाग जाएगी, हट जाएगी वहां से। इसी बात को यमराज जी से यमदूतों ने पूछा कि अगर आपके भक्त भगवान विष्णु के भक्त पाप करते हैं तो तब उनको लेके आए, तो कहते हैं नहीं, स्यात पातकी, अगर भाई भक्त लोग पाप करते नहीं है, लेकिन कदाचित पाप हो जाए, भाई माया में माया जगत में रह रहा है, मोहित हो जाए, तो क्या उरुगायवाद, भगवान की यश को, भगवान को यश को गाने से तो पाप तुरंत नष्ट हो जाता है, उसका कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। तो इसलिए यमदूतों तुम भक्तों को कभी मत लेके आओ मेरे पास में। भक्त से कुछ भी पाप हो जाए फिर भी बोलेगा Hare Krishna Hare Krishna कृष्णा कृष्णा हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। हे कृष्ण, इस पाप से निवृत्त होने का मेरे पास आपके अलावा कोई भी तरीका नहीं है। This is constant mood of surrender. मैं कितना पतित हूँ, <laughs> भक्तों के रूप में, के भक्तों के समाज में कलंक हूँ <laughs> इत्यादि। एक छोटी सी विनोद की बात कहूँगा, समय हो गया, बाकी टीकाएं कर लेंगे। कि <laughs> कोई भक्त अगर कथा में सोता है तो वो बाद में सोचता है अरे मैं कितना कलंकी हूँ। <laughs> कलंकी क्यों भाई? मैं ये प्रचार कर रहा हूं कि देखो इनके भक्त तो इनकी कथा में सो जाते हैं। <laughs> ये माधुर्य कादम्बनी में वर्णन आ रहा है कि भक्त अपनी भर्सना करता है, हे भगवान, भगवान देखिए मैं कितना पतित हूँ, मैं आपका कितना दुष्प्रचार कर रहा हूँ कि सब लोग यही कहते हैं भाई इनके भगवान कृष्ण के भक्त तो इन्हीं की कथा में सो जाते हैं। <laughs> तो अब इसका मतलब ये नहीं कि वो कथा में आना बंद कर देगा, <laughs> लेकिन वो अपनी भर्सना करता है, भगवान ये कैसा कर रहा है, कैसा हो रहा है मेरे से। <laughs> खैर, हमको बहुत अच्छा श्लोक लगा, उम्मीद है कि आपको कुछ बातें सीखने को मिली होंगी और आगे की चर्चा हम कल सुनेंगे। बहुत सारी बातें हैं कि ये एक ही बात थी ना, वो हमको बहुत अच्छी लगी थी, और वो थी कि भगवान के चरण कमल, जैसे कमल के पत्ते के ऊपर पानी नहीं टिक सकता है। अगर आप इस एक बात को पकड़ेंगे तो कभी भक्ति नहीं छोड़ेंगे। हो सकता है हमसे गलती हो जाए, हो ही जाती है, लेकिन भगवान का नाम उच्चारण करते रहेंगे, भगवान की कथा सुनते रहेंगे तो पाप जीवन में टिक ही नहीं सकता है। It is impossible. और इसी कारण से कदाचित भक्तों से कुछ गलती हो जाए तो उनमें पाप बुद्धि करना कि ये लोग पापी हैं, ये बहुत बड़ा वैष्णव अपराध है, बहुत बड़ा वैष्णव अपराध है, नहीं करना चाहिए।
भगवान किस कारण से उस पाप को बनाए के बना के रखे हैं आप नहीं जानते। भगवान तो एक क्षण में सब नष्ट कर सकते हैं। वो इसीलिए ताकि भक्त के हृदय में दैन्यता बन जाए, भगवान में से पापी कोई भी नहीं है, I am very fallen. और यही योग्यता है भगवान के पास जाने की, तो भगवान तो उसको अपने पास आने की योग्यता दे रहे हैं। I mean there is too much to understand. तो इसलिए कम से कम इतना देख लें कि उसके जीभ से भगवान का नाम जप हो रहा है, हाँ ठीक है, बस ठीक है, everything will be okay, everything is okay already. कुछ भक्तों ने कमेंट या प्रश्न किए, उसको मैं देख लेता हूँ। अब एक भक्त कह रहे हैं साढ़े तीन करोड़ इतने सारे तीर्थ, अच्छा तो आप ये वेरीफाई कर सकते हैं कि नहीं है? अगर संदेह हो तो ये बता दीजिए कि क्या कोई तरीका है जानने का कि नहीं साढ़े तीन करोड़ नहीं है, थ्री पॉइंट फोर करोड़ है या तीन करोड़ है। साढ़े तीन करोड़ हैं तो साढ़े तीन करोड़ हैं। ये वायु पुराण से उदाहरण दिया गया था। और कुछ एक भक्त कह रहे हैं मुझे तो अभी भी नहीं लगता कि इसी बर्थ में चली जाऊंगी, क्योंकि मन में तो अभी बहुत गंदगी है, इच्छाएं भी हैं। अच्छा ठीक है, तब अगले जन्म में चले जाना, तो क्या दिक्कत है? <laughs> नहीं जा सकते भाई। देखो मैं एक सिंपल सी बात बोलता हूँ कि जैसे ट्रेन में बैठे हैं तो मान लीजिए आप यहाँ से मायापुर जा रहे हैं, दो दिन का सफ़र है, तो आज नहीं पहुँचेंगे तो कल पहुँचेंगे। सही ट्रेन में तो बैठे हैं, उस ट्रेन में तो नहीं बैठे हैं जिसका एक्सीडेंट होने वाला है, जिसका एक्सीडेंट प्री डिस्टिन्ड है, एक्सीडेंट होने का ही और लोग मरेंगे ही। आज मैं जब आज शाम को मेरा बहुत जप का मन था, लेकिन कुछ कार्य मेंटेनेंस के घर के थे तो हम कर गए, करने चले गए। तब मैं सोच रहा था कि भाई वो श्लोक जो है आयुर हरति वै पुंसाम का मतलब क्या है, बहुत गंभीरता से सोच रहा था। तो मैं सोच रहा था कि आप किस चीज़ को वेस्ट मानते हैं। जैसे मैं अपने पंखे का एक पेंच लेने के लिए गया था, तो पूरा बाजार घूमता और वो पेंच ना मिलता तो क्या मैं बोलता, अरे व्यर्थ ही घूमा। यही बोलते हैं ना, जिस जिस चीज के लिए उद्यम करें, प्रयास करें, वो ही ना मिले तो परिश्रम कहाँ जाएगा। हाँ फालतू टाइम खराब हुआ, तो खैर मिल गया मुझको पेंच, लेकिन हम खाली बोल रहे हैं कि हमारा सारा प्रयास सुख प्राप्ति के लिए है। तो कथा छोड़ करके, भक्ति छोड़ कर हम जो कार्य कर रहे हैं वो वेस्ट है कि नहीं है? एकदम वेस्ट है ना, क्योंकि उससे सुख मिलता ही नहीं है। इसीलिए बोला जा रहा है आयुर्हरति वै पुंसाम, वेस्ट कर रहा है अपने जीवन को, भगवान की भक्ति नहीं करता है तो। तो कम से कम हम लोग कुछ पथ पे तो हैं ना, कुछ क्षमा कीजिएगा, कुछ नहीं, एकदम सही पथ पर हैं, भगवान की भक्ति के पथ पर हैं और बड़ी तीव्रता से भगवान की ओर जा रहे हैं। इस जन्म में नहीं जाएंगे तो अगले जन्म में जाएंगे, अप टू हिम। और ये कैसे कह सकते हैं कि इस जन्म में आप नहीं ही जाएंगे, नहीं ही जाएंगे?
परम पूज्य राधानाथ महाराज ने अपने वक्तव्य में कहा, it's recorded, I have seen, not ऐसे बोले थे, we have seen how Matajis who have kids also, they were perfectly Krishna conscious when they were leaving their bodies. एक सामान्य गृहिणी जिनके संतान भी हैं, अब संतान कितना खून पीती है वो तो बच माँ ही जानती हैं। प्लीज़ अब बुरा नहीं मानना, लेकिन आप लोग इस बात को जानते हैं कितना ये लाओ वो लाओ ये खिलाओ वो लाओ, वहाँ भजन कहाँ हो पाता है कई सालों तक, इसमें कोई विरोध तो है नहीं। और फिर पति है और उसके सास है ससुर है और मतलब ट्रेडिशनल बहुत सारे पंगे, और उसके बाद भी they were fully Krishna conscious. Prabhupada ji की शिष्या थी जिनको डेढ़ साल पहले मालूम चल गया कि इनका स्वरूप क्या है। She is an assistant of Mother Yashoda, like that. Normal, simple for the simple, chant 16 rounds, be humble devotee, don't find fault with devotees, simple. Fasting करनी तो इसे फास्टिंग करनी चाहिए एवरी डे। रोज फास्टिंग कब तक है? जब तक सो ना जाओ तब तक। किस चीज़ की फास्टिंग है? वैष्णव निंदा की फास्टिंग है। कैमुत्य न्याय क्या होता है प्रभु जी? हमारा एक प्रश्न है, इस प्रश्न को करने वाले को, बेटा कब से भागवत सुन रहे हो, कब तक, कब तक नहीं समझोगे? बड़े संकल्प लेके आए हैं कि हम एक बात भी नहीं समझेंगे। गैमुत का मतलब किम उता, कहना ही क्या। जैसे मान लो गंगा जी में अगर ऊंट डूब जाए तो छोटे बच्चे का तो कहना ही क्या, इंसान का तो कहना क्या, इसे कैमुत्य कहते हैं। तो गंगा जी जब सारे पाप को नाश करने वाले हैं तो कैमुत्य न्याय से भगवान जी के चरण कमल जो गंगा जी के चरण, उद्गम स्थान है, उनकी पापों को नाश करने की शक्ति का तो कहना ही क्या, ये अर्थ कहा जा रहा है। गंगा जी में साढ़े तीन करोड़ तीर्थों का निवास है, लेकिन क्या भगवान के चरण कमलों में भी साढ़े तीन करोड़ तीर्थों का निवास है? This will be offence. Catch किया आपने? ये नहीं कहा जा रहा कि भगवान के चरण कमलों में केवल साढ़े तीन करोड़ तीर्थों का निवास है। साढ़े तीन करोड़ तीर्थों का निवास तो है ही, लेकिन केवल लिमिटेड वहां तो नहीं। अगर साढ़े तीन करोड़ लगा दिया तो आपने तो भगवान को लिमिट कर दिया। भगवान के चरणों में असीमित शक्ति है, ये अर्थ है। ठीक है, इस ग्रंथ का नाम क्या है? कौन से ग्रंथ का नाम? श्रीमद् भागवतम पूछ रहे हैं, श्रीमद् भागवतम को पढ़ रहे हैं। ध्यान पूर्वक नाम जप करने की कोशिश करती हूँ, बहुत अच्छी बात है, ये भी बहुत रेयर है, पर वैष्णव क्वालिटीज नहीं आ रही हैं। अच्छा ये बताइए कि क्या वैष्णव लोग ध्यान पूर्वक जप करने का प्रयास करते हैं? क्यों राधा शर्मा माता जी आपका नाम ले रहे हैं, हम डांट रहे हैं आपको। वैष्णव लोग अच्छे भक्त ध्यान पूर्वक जप करने का प्रयास करते हैं कि नहीं करते हैं? करते हैं। तो ये गुण तो आ गया ना, <laughs> ये गुण तो आ गया ना कि ध्यान पूर्वक जप करने का प्रयास कर रहे हैं।
Argument, any counter argument? मैं देखती हूँ कि कुछ है जो नाम को ऐसे ही करते हैं, उनमें सेवा भाव और वैष्णव क्वालिटीज है, ऐसा क्यों? देखिए, होता ये है कि जो कार्य करना हमको अच्छा लगता है, मान लो आपको खाना बनाना अच्छा लगता है, तो अब आपको खाना बनाने की सेवा दे दी गई तो आप उसे कर रहे हैं, तो स्वाभाविक सी बात है कि वो अच्छा हो जाता है। लेकिन इसका अर्थ यह नहीं है कि वो जाप अच्छे से करते ही होंगे। इस दैट थिंकिंग, ये बहुत सटल बात है। मुख्य बात है कि भगवान की श्रवण करने में उसको कितनी रुचि हो रही है। ये मेरे शब्द नहीं, अब आप सुनिए प्रभुपाद जी के शब्द। तुम मंदिर आते हो, मंदिर में प्रणाम करते हो, बड़ी अच्छी बात है, लेकिन कथा सुनने में अगर रुचि नहीं है, श्रम एव ही केवलम, दिस इज वेरी हैवी। आप प्रभुपाद जी के लक्षणों को सुनिएगा जो इस पे हैं, विश्वक्सेन कथा सुयः नोत्पादि यदि रतिम श्रम एव ही केवलम। तो नाम जप, कथा सुन रहे हैं, ठीक है, कोई भी सेवा करने से भगवान प्रसन्न होते ही है, लेकिन जब उसका परिमा-, पर, पर्यवसान ये है, उसका नहीं, पर, उसका रिजल्ट ये है कि भगवान में के नाम में रुचि होनी चाहिए। अब मैं क्या अपने मन से कह रहा हूँ? नहीं, भक्ति रसामृत सिंधु में प्रभुपाद जी कहते हैं कि व्यक्ति को भगवान की सेवा दी जाती, प्रैक्टिकल सेवा दी जाती है ताकि उसकी सेवा भावना जागृत हो और वह भगवान के नाम को निरपराधिक रूप से जप कर सके, इसलिए सेवा दी जा रही है। सेवाओं का उद्देश्य नाम में बाधा देना नहीं है, नाम में जो बाधाएं हैं उनको हटाना है। ये, ये आप लोग कोई मुझसे इस मामले में विरोध कर ही नहीं सकता, क्योंकि प्रभुपाद के ग्रंथ से बोल रहा हूं, भक्ति रसामृत सिंधु से बोल रहा हूं, बिल्कुल स्पष्ट है। Everything can be accomplished by this chanting, because you can't do it. I have to crack my brains to do, to tell you to do so many things. इह हइते सर्व सिद्धि होइबे तुम्हार। तो यह नहीं कहा जा रहा है कि अन्य सेवाएं मत कीजिए। मेरे लिए भी जब से ज्यादा आसान है कुकिंग करना। It's very easy, is it not? But chanting से जितना लाभ हमारे जीवन में होता है उतना अन्य किसी से नहीं होता। आप ये मेरे वक्तव्य नहीं है, आप नारद जी के जीवन का प्रसंग सुनेंगे तो वहां बिल्कुल स्पष्ट लिखा है कि भक्ति में एक्सेलरेशन होता है इस श्रवण कीर्तन के द्वारा। वही स्थिति जो मंदिर में कई सालों तक सेवा करके व्यक्ति को प्राप्त होती है, टेम्पल, डूइंग टेम्पल सर्विसेज, आप देखिएगा प्रभुपाद जी के एग्जैक्ट शब्द है, वही स्थिति बड़ी शीघ्रता से श्रवण कीर्तन के द्वारा प्राप्त हो जाती है।
तो अभी जो लोग सेवा कर रहे हैं उनको हम निंदा नहीं कर रहे हैं, लेकिन जो व्यक्ति की कथा में रुचि है वह अपने को हीन भी नहीं माने। Is just is just हर एक के टेस्ट की बात है। लेकिन जब तक भगवान के बारे में सुनने में रुचि नहीं है, वो भगवान के बारे में जानने के लिए भगवान के पास जाएगा ही क्यों? आपको पता ही होगा कि प्रभुपाद जी को दीक्षा केवल एक ही गुण की वजह से मिली थी। पता है क्या? वह सुनना चाहते थे, उनको सुनना अच्छा लगता था। देखिए, इसी बात को परम पूज्य वृंदावन चंद्र महाराज बड़े सुंदर तरह से बता रहे थे कि किसी भी तरह से हम हम भगवान को नहीं पकड़ सकते, हम केवल ऐसे चित्त का निर्माण करने का प्रयास कर रहे हैं जिसमें भगवान आविर्भूत हो जाएं। यानी कि चित्त का निर्माण करने का ही कार्य हम कर रहे हैं। तो उस चित्त की सफाई करने में सर्वश्रेष्ठ साधन है भगवान के यश का श्रवण कीर्तन। शृण्वन्ति गायन्ति गृणन्त भीष्णशा स्मरन्ति नंदन्ति तवे हितं जना तैव पश्यन्ति अचिरेण तावकं भव प्रवाह परमं पदाम्बुजम। तो भगवान के श्रवण कीर्तन करने वाले ही भगवान को सबसे जल्दी देखते हैं। और इसी बात को अपने गीता में भी सुना था, तब भी संदेह कर रहे हैं। लेकिन ध्यान दीजिएगा कि इसका मतलब यह नहीं कि हम जप कर रहे हैं तो सेवा नहीं करेंगे। आप सेवा किए बिना रह नहीं पाएंगे अगर आप जप अच्छे से कर रहे हैं। You will like to do some service, something. आपके हाथों में खुजली होगी, कुछ तो करें, लाइक दिस। ये भी एक पॉइंट है। मुझे तो यह कंफ्यूजन है कि क्या गंगा जी से भी वही गति प्राप्त होगी जो भगवान की भक्ति करने से होगी। देखिए, यह भी एक अच्छा बात है, ये भी बहुत अच्छी बात है। श्रीमद् भागवतम के 10.89 में था या 87 में, लास्ट में है श्लोक में, बाद में एक बार शेयर किया था, फिर से शेयर कर दूंगा कि देखिए गंगा जी को तीर्थ कहा गया है तब तक जब तक भगवान का यश इस जगत में नहीं उपस्थित हुआ था। तो जितना श्रवण कीर्तन करने द्वारा व्यक्ति शुद्ध होता है उतना तो नहीं शुद्ध होता है। जैसे कि अब आप प्रथम स्कंद के प्रथम अध्याय में सुनते हैं, तत्पाद संश्रय सूता मुनयः प्रशमायनः सद्यः पुनन्ति उपस्पृष्टा सुरधन्या पुनुसेवया। भगवान के चरण कमलों का आश्रय करके मुनिगण प्रशम के माने अत्यंत मानसिक शांति के आगर बन जाते हैं, आश्रय बन जाते हैं, घर बन जाते हैं। और वो इतने पवित्र हो जाते हैं कि वह केवल संगति मात्र से ही पवित्र कर देते हैं, जबकि गंगा जी बहुत समय तक सेवन करने के बाद पवित्र करती हैं। तो जब भक्त इतने पवित्र हो जाते हैं तो श्रवण कीर्तन के बारे, श्रवण कीर्तन के समान तो पवित्र करने वाला कुछ है ही नहीं। क्या प्रमाण है? अहो बत सपचतो गरियान यज्जिह्वा अग्रे वर्तते नाम तुभ्यम ते पुस्तपजुवनुशस्नुरार्या ब्रह्मानुचुर नाम गृणन्ति ये। ते। जो भगवान का नाम उच्चारण कर रहा है वह एक ब्राह्मण से भी श्रेष्ठ है, चाहे वो कुत्ता खाने वाले के अभी क्यों न पैदा हुआ हो, क्योंकि उसने भगवान को नाम को, भगवान को प्रसन्न करने के लिए नाम बोल रहा है, तो सारे तीर्थों में भ्रमण कर लिया है, सारी पवित्र नदियों में स्नान कर लिया इंक्लूडिंग गंगा जी, सारे वेदों को पढ़ लिया है, आर्यों के लिए जो भी कुछ कार्य करना चाहिए वो कर लिया है, और क्योंकि वह भगवान का नाम उच्चारण कर रहा है। और गोकोटि दानम ग्रहणे खगस्या गंग प्रयाग गंगोदक कल्पवास यज्ञायुतम मेरु सुवर्ण दानम गोविंद कीर्तिर्न समम शतांश। श्लोक जानते इसकी व्याख्या नहीं कर रहा। सायुज मृत्यु और स्वरूप मृत्यु क्या है? मृत्यु तो कुछ नहीं, मुक्ति होती है, और उसकी व्याख्या भी हम यहाँ नहीं कर रहे। ध्यान पूर्वक नाम सुनना क्या अपराध रहित है? जी हाँ। यदि मायावादी भागवतम के इस श्लोक को पढ़ेंगे तो वो इस श्लोक को कैसे समझाएंगे, क्योंकि वो तो भगवान के चरणों को मानता ही नहीं, तो उनसे जाके सुखिए। <laughs> अगर आप उनसे उनकी व्याख्या सुनना चाहते तो उनसे सुनिए, हमसे क्यों मायावादी मायावाद बुलवाना चाहते हैं भाई? <laughs> मायावादी से पूछिए कि अगर कोई भक्ति व्याख्या करेगा तो कैसे करेंगे, तो वो नहीं बता पाएंगे, तो हम क्या बताएं। <laughs> जो जाना चाहेंगे। कह रहे हैं कि सोलह माला करूंगा तो एक जन्म में चला जाऊंगा, तो क्या आठ माला करने के बाद दो जन्म में भगवत धाम चला जाऊंगा? तो करके देखिए। <laughs> आप ऐसा करिए, इस जन्म में आठ माला करिए टाइम होने के बाद भी, और बाकी जो टाइम बच जाए उसमें पिक्चर देख लीजिए, है ना, अच्छा आइडिया है। दो घंटा लगता है जब करने में। जरा वेट कीजिए, चार अध्याय और, और नहीं वेट कर सकते पढ़ लेना। तीन नौ पंद्रह। मरते समय अवश अवस्था में भी आसु विगमे विवशाह गृणंती, एक नाम भी भगवान का बोल देता है। यस्यावतार गुण कर्म विडंब नानी नामानि आसु विगमे सहसा गृणंती तेनैक जन्म शमलम सहसैव हित्वा। आगे भूल गया, तीन लाइन याद रहती है। लेकिन भगवान के नाम को मरते समय भी कोई अगर एक बार बोल देगा तो भगवान की प्राप्ति कर लेगा। So that is some message for you. नाम कीर्तन और वैष्णव सेवा दोनों ही इंपॉर्टेंट हैं। फिर नाम ऊपर कैसे हुआ सेवा से? तार मध्य सर्वश्रेष्ठ नाम संकीर्तन, निरपराधे नाम लेया पाबे प्रेम धन। ऐसे श्रेष्ठ हुआ। श्रेष्ठ का निर्धारण कौन कर सकता है? हमारे बाप करेंगे। बाप कौन? चैतन्य महाप्रभु। संकीर्तन एक पितरऊ, वह संकीर्तन के पितर हैं, पिताजी हैं, नित्यानंद प्रभु है, दो पिता है। तो वह कह रहे हैं कि भाई सारे साधनों में भक्ति सर्वश्रेष्ठ है। भक्ति के चौसठ अंगा भक्ति में नवधा भक्ति सर्वश्रेष्ठ है, उसमें पांच पंचांग भक्ति सर्वश्रेष्ठ है, और उसमें सर्वश्रेष्ठ है भगवान के नामक का उच्चारण करने। तो अब आप ये बता दीजिए कि वैष्णवों की सेवा का मतलब क्या है? वैष्णवों की सेवा का मतलब बस यही है कि रोटी ठूस ठूस के खिलाएं, क्या केवल यही सेवा का मतलब है? सेवा का मतलब है यथा कामम यथा कालम। जैसे अभी आपने मुझसे प्रश्न किया और मैं आपको आइसक्रीम खिलाऊं तो मैं आपको सुखी किया?
What do you say? आप मुझसे कुछ आध्यात्मिक प्रश्न करना चाहें और मैं आपको चलिए आइसक्रीम प्रसादम खाओ, ये गुलाब जामुन खाओगे, प्रभु जी मेरे प्रश्न का क्या होगा? कहोगे तो वो मैं खा गया। <laughs> आप गुलाब जामुन खाओ का प्रश्न मैं खा गया। तो will you be satisfied और will you be happy? You will be absolutely unsatisfied. तो समझ लीजिए मैंने यहाँ वैष्णव सेवा को निंदा नहीं कर रहा, मैं कह रहा हूँ वैष्णव सेवा क्या है समझिए। वैष्णव सेवा, सेवा का बड़ा सिंपल मतलब है जिस यथा कामम यथा कालम, जैसी उस भक्त की इच्छा है और जैसी वह समय उसके अनुसार सेवा की जानी चाहिए। अगर कोई भूखा है उसको आप कथा सुना रहे तो, तो उसका दिमाग गर्म हो जाएगा, अनलेस ही परीक्षित महाराज, तो उसको भाई थोड़ा प्रसाद खिलाई तो बड़ा खुश हो जाता है। लेकिन अब वो कथा सुनना चाहता है या कुछ भगवान के बारे में जानना चाहता है तो उसको वह बताना वह उसकी सेवा है। और उस वैष्णव सेवा के द्वारा हमारी नाम में आकर्षण बढ़ता है। क्या था? नाम संकीर्तन, वैष्णव सेवा और जीव दया, यही एक सच्चे वैष्णव का आचरण है। मैं इसको बंगाली में नहीं बोल पा रहा हूं। जीव द-, जीव दया, भक्त सेवा, नाम संकीर्तन, वैष्णव आचरण, ऐसे करके हरिदास ठाकुर जी ने बताया। तीन चीजें करनी है, तीनों महत्वपूर्ण है, वैष्णवों की सेवा, नामोच्चारण और जीवों पर कृपा करना। लेकिन इसका मूल है भगवान के नामों का उच्चारण करना। अगर नाम का उच्चारण नहीं करेंगे, हाँ, साधु संग साधु सेवा नाम संकीर्तन, आगे क्या है, ए भक्त आचरण, ऐसे करके बोलेंगे हरिदास ठाकुर जी। साधु संग भक्तों की संगति करिए, साधु सेवा भक्तों की सेवा कीजिए और नाम संकीर्तन कीजिए। ये तीनों चीजें महत्वपूर्ण है। तो भक्तों की संगत में आके खाली प्रसाद ही ग्रहण करते हैं कि नाम जप करते हैं? ये जो सब लोग सुबह आके जप कर रहे हैं, क्या उस, तो ये संगत हुई कि नहीं हुई? क्या ये वैष्णव की सेवा हुई कि नहीं? मुझे पता है जब मैं नौकरी कर रहा था, मैं अकेले रहता था, मुझे बिल्कुल कितना अभाव महसूस होता था कि कोई भक्तों की संगत नहीं है। और देखिए सब लोग कितने सुंदर से भगवान के नाम जप करते हुए आते हैं, हम लोग कितनी आसानी से माला कर लेते हैं। ये वैष्णव सेवा भी है और ये वैष्णव नाम संकीर्तन भी है। अब मैं यहाँ कथा बोल रहा हूँ, भगवान के नाम, भगवान की कथा को बोल रहा हूँ, तो क्या यह है वैष्णव की सेवा नहीं है? ये सात से आठ में खाना आप में से तो कोई नहीं चाहते होंगे खाना खाना खाते हो। Is it not? You want to hear about Krishna. Am I not serving you? Are you not serving me? आप लोग आते हैं तो मैं कुछ कथा बोल पाता हूँ और इस प्रकार से हम दोनों ही लोग भगवान की सेवा कर पा रहे हैं, ठीक है कि नहीं? लेकिन बड़ा ही संकीर्ण अर्थ में वैष्णव की सेवा कर देते हैं कि बस आए उन्हें खिलाए, बस उसके बाद गोल ना। सो ध्यान रखिएगा, यथा कामम यथा कालम। So will stop now, it's time. इस आगे के श्लोकों को कल देखते हैं। श्रीमद् भागवतम की जय, Srila Prabhupada की जय, निताई गौर प्रेमानंदे।